Hello everyone, my name is Yash Maheshwari and welcome to my YouTube channel. So भाई मैथ्स का पेपर जो है वो आने वाला है, 25 को है फिजिक्स का पेपर, और जो कॉमर्स वाले हैं उनके लिए डायरेक्टली अब जो पेपर आ रहा है वो आ रहा है ट्वेंटी नाइन्थ को, एंड that is maths. जिन्होंने कॉमर्स के साथ मैथमेटिक्स ले रखा है, ह्यूमैनिटीज वाले बच्चों का भी फिर मैथमेटिक्स ट्वेंटी नाइन्थ को ही होगा। So twenty ninth is the day जिस दिन आपका मैथ्स का पेपर पड़ने वाला है। तो अगर कैलकुलेट किया जाए 24 तारीख से लेके, तो basically total five days are left for your final maths examination part one term one के हिसाब से एमसीक्यू वाले फॉर्मेट में। तो मैं यहाँ आपकी हेल्प करने के लिए आया हूँ, आपको तैयारी कराने के लिए आया हूँ पूरी की पूरी for term one maths board examination. कैसे तैयारी करनी है, क्या तैयारी करनी है, किस तरीके से हम लोग करेंगे, ये सारी चीजें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको। So stay tuned. So prepare for maths with Yash sir. Live stream करेंगे यूट्यूब पे। सो यूट्यूब पे अब लाइव स्ट्रीम्स होने वाले हैं जिसमें हम लोग पूरा का पूरा सारा कंटेंट पढ़ेंगे, सारे चैप्टर्स कवर करेंगे और सारे चैप्टर्स के साथ साथ एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी करेंगे टर्म वन के हिसाब से। सो, सबसे पहले देखते हैं कि क्या डिटेल्स है हमारे कोर्स की। सो यूट्यूब लाइव रहेगा, टाइमिंग रहेगा seven to nine P M. Date जो जिस डेट से ये स्टार्ट है that is twenty fourth of November to twenty eighth of November. So total पांच दिन है हमारे पास जिसमें हम लोग पांच दिन में सब कुछ मुट्ठी में कर लेंगे। All the chapters with fifteen guess questions daily. So this is the catch. fifteen guess questions का मतलब है ऐसे क्वेश्चंस जिनके आने की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है हमारे टर्म वन मैथ्स एग्जामिनेशन में। सो, 15 क्वेश्चंस मैं आपको डेली के डेली देने वाला हूं। एक टॉपिक, दो टॉपिक मैं डेली कवर करूंगा। टॉपिक का मतलब है यहाँ पे चैप्टर। सो एक या दो चैप्टर मैं यहाँ पे डेली कवर करने वाला हूं। And after completion of the chapter I will be giving you 15 questions from that specific chapter. ये 15 क्वेश्चंस आपके जिंदगी के बहुत इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस होने वाले हैं, क्योंकि आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिल जाएंगे बोर्ड एग्जामिनेशन में, फाइनल बोर्ड एग्जामिनेशन में। तो ये 15 गेस क्वेश्चंस जो हैं ये मैं आपको करने के लिए दूंगा और अगले दिन इसका पूरा सोल्यूशन भी डिस्कस करूंगा। जिन बच्चों को नहीं आया या जिनको प्रॉब्लम आ रही है या जिनको समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए पूरा एक बार में क्लियर कर देंगे। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नाउ किस तरीके से तैयारी करेंगे, क्या स्केड्यूल होगा, तो यहाँ पे डे वन का स्केड्यूल है ट्वेंटी फोर्थ का। मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स कंप्लीट कर लेंगे फर्स्ट डे पे। सो ट्वेंटी फोर्थ को सात बजे से नौ बजे के बीच, अगर नौ बजे खत्म हो गया बहुत अच्छी बात है, नौ बजे नहीं खत्म हुआ तो दस बजे तक क्लास ले लूंगा भाई, कंप्लीट पूरा कराऊंगा, ठीक है। चाहे कंप्लीट कराने के लिए दो घंटे लगे, तीन घंटे लगे, चार घंटे लगे, आपका पूरा मैं कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। अब उसके लिए हो सकता है आपको थोड़ा सा अपना जो खाने का टाइमिंग है वो शिफ्ट करना पड़े, हो सकता है थोड़े से आपको अपने नोनू शोनू से जो बात करने का समय है वो शिफ्ट करना पड़े, तो वो आप थोड़ा बहुत कर लीजिएगा, वो भाई करना पड़ेगा आपको, ठीक है। सो डे वन पे मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट कंप्लीट करेंगे। 25 तारीख को twenty fifth of November will be completing relations and functions along with ITF, inverse trigonometric function. So relations and functions and ITF will be done on day two, that is twenty fifth of November. Then on twenty sixth day three will be doing differentiation. So differentiation में बहुत प्रॉब्लम आती है बच्चों को, बहुत लंबा कॉन्सेप्ट है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं इसमें, बहुत लंबा चैप्टर है, लेकिन टेंशन लेने की बात नहीं है। जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है from the point of view of board examination, वो सारी चीज़ पे बिल्कुल घुस के तैयारी करेंगे, एक एक चीज़ पढ़ेंगे। Then day four, twenty seventh of November, we'll be doing AOD, application of derivatives. इसमें भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट है, बहुत लंबा चैप्टर है, लेकिन इसको भी पूरा बेहतरीन तरीके से कंप्लीट करेंगे, चाहे दो घंटे लगे चाहे तीन घंटे लगे। Then day five, twenty eighth of November, section C कर लेंगे यहाँ पे। सो सेक्शन सी का application of calculus in commerce and economics ये हम लोग कर लेंगे ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को, एक दिन पहले। सो कोई टेंशन नहीं होने वाली है इसके बाद। इसके बाद उनतीस तारीख को आपका पेपर ही है और वो पेपर आपको जब देंगे तो कैसा लगने वाला है ये बता देता हूं आपको यहाँ पे। So finally when you see the same guess questions in your exams, तो आपको वही वाले क्वेश्चन जब दिखाई देंगे जो मैं 15 क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं, अगर वही सेम टू सेम क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में दिखाई दे गए तो क्या रिएक्शन होगा आपका? कुछ ऐसा रिएक्शन होने वाला है जैसे अक्षय कुमार जी का रिएक्शन था welcome में, वैसे ही आपका भी रिएक्शन होने वाला है जब आप गेस्ट पेपर, जो गेस्ट क्वेश्चंस मैं दूंगा, वैसे ही क्वेश्चंस या वही एग्जैक्ट क्वेश्चंस आपको जब बोर्ड एग्जामिनेशन में मिल जाएंगे तो भाई ऐसा ही कुछ रिएक्शन रहने वाला है। और बाकी बच्चे जो अपने क्लास में और भी पढ़ रहे हैं आपके संगी साथी दोस्त, उनका क्या रिएक्शन रहेगा, तो उनका भी कुछ ऐसा रिएक्शन रहेगा। अब ये 15 क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे आपको, तो भाई ये 15 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे हमारी एप्लीकेशन पे, Maaheshwari Classes की एप्लीकेशन के, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप जब डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करेंगे Maaheshwari क्लास की ऐप पे, उस लिंक के थ्रू आप Maaheshwari Classes की ऐप पे चले जाएंगे और उसी ऐप पे आपको ये 15 गेस्ट क्वेश्चंस डेली के डेली मिलेंगे। ठीक है, तो ये आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या अपने मोबाइल फोन्स पे ओपन करके उन क्वेश्चंस को सॉल्व जरूर करना है और उनका solution before starting the next chapter will be doing the solution of these 15 questions daily. तो भाई पांच दिन बचे हैं, पांच दिन में अगर ये पूरी मेहनत कर डाली, जैसे वो एक वो था ना, एक डायलॉग था चक दे इंडिया का कि ये 70 मिनट आपकी लाइफ के सबसे बड़े 70 मिनट होने वाले हैं। सिमिलरली यही डायलॉग यहाँ पे भी फिट हो रहा है, ये पांच दिन आपके लाइफ के बहुत बड़े पांच दिन होने वाले हैं, जिन पांच दिनों में अगर आपने अभी तक तैयारी नहीं की है तो भाई एक एक वीडियो देख के साथ साथ तैयारी करके पूरी की पूरी तैयारी हो सकती है, बेसिक से लेके ऊपर तक की। तो टेंशन नहीं लेना है अभी, अगर आपकी तैयारी नहीं भी हुई है तो यहां से रिवीजन कीजिए, अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो गई है तो ऑलरेडी आपका रिवीजन चल ही रहा है, तो यहां पे बैठ के एक बार आप उसको और रिवाइज कर सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ प्रैक्टिस कराई जाएगी। ये सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है आईएससी के बोर्ड के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं चौबीस तारीख को, तब तक के लिए take care, God bless you all, bye bye, जय हिंद, बाय।